स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे चैनल science to technology में। मैं anupamvipul आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं आज के शो Computer Wednesday में। आज हम लोग बात करेंगे NVMe SSD NAS के बारे में। ये अभी Market में फ्लड हो रहा है तो इसको समझते हैं। तो समझते हैं ज़रूरत क्या है। ज़रूरत यह है कि आज के टाइम में डेटा बहुत इंपॉर्टेंट होते जा रहा है और ये समझिए इंडिविजुअल के लिए भी इंपॉर्टेंट है, यानी आप और हम, और बिजनेस के लिए तो डिस्कशन करने की ज़रूरत ही नहीं है। तो इसका इंपॉर्टेंस दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है, आने वाले टाइम में यही सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होगा। तो ये हो गया। अब रहा बात कि इसमें सबसे बेस्ट तरीका क्या होता है डेटा को रखने का, सबसे बेस्ट होता है लोकल डेटा स्टोरेज। ऐसा क्यों? क्योंकि समझ लीजिए कि सबसे पहला बात होता है कि नो रिकरिंग पेमेंट। आप भले कह लो कि NAS में मैं ज़्यादा पैसा ला दूंगा चार पाँच साल के लिए डेटा रखने के लिए कंपेयर टू ऑनलाइन, लेकिन ऑनलाइन में ये रहता है कि पैसा आप मंथली दे रहे हो, आप एक बार मिस करोगे वो लोग आपका डेटा साफ कर देंगे, आप कुछ नहीं कर पाओगे। और होता है लोगों के साथ, इसीलिए कई बार लोग लोकल प्रेफर करते हैं। दूसरी बात प्राइवेसी। यहाँ पे एग्जाम्पल मैं दे रहा हूँ डिपार्टमेंट ऑफ जस्टिस का, इनके पे ढप्पा मारा गया था, इनका क्लाउड सर्वर्स पे, और ढप्पा सक्सेसफुल हो गया। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। डेटा सिक्योर रखने का सबसे आसान तरीका होता है डेटा वैसे जगह पे मत रखो जहाँ पे लोग आराम से आ जा सकते हैं, यानी कि क्लाउड पे ना रखें। अगर आपका NAS है जो कि इंटरनेट से कनेक्टेड ही नहीं है, या इंटरनेट से इतने छोटे पाइप से कनेक्टेड है कि उसका सारा डेटा अगर वो निकालने की कोशिश किया, आपका नेटवर्क इतना स्लो हो जाएगा कि सबको पता चलेगा भाई कुछ गड़बड़ हो रहा है। मतलब समझ रहे, एक चोक पॉइंट आप बना सकते हो। या NAS कई सारे केसेस में बंद रहता है, आप डेटा स्टोर करते हो, चेक कर लेते हो, बंद कर देते हो, ठीक है भाई। तो उस केस में उसकी सिक्योरिटी बाकी सबसे बेटर होगा। तो वही समझिए। और प्राइवेसी, आप ये आपको भले लगता हो, आप भले इंक्रिप्शन करके डाल देते हो फाइल गूगल ड्राइव में, गूगल बैठ के उसको खोल के देखता है। कई बार लोगों को नहीं समझ में आता था कि बहुत सारे ऐड जो हैं, ये शुरू की बात है कि बहुत ज़्यादा टारगेटेड हो रहा था गूगल में, बाद में पता चला कि भैया गूगल जीमेल को पढ़ रहा था। अभी वही बोल रहा है कि बहुत सारा ऐसा फाइल है जो अगर आप स्टोर किए, आ, मतलब ये पॉलिटिकल वाली बात है, अमेरिकन पे बहुत लागू होता है, तो गूगल डिलीट कर देगा फाइल, सीधे डिलीट कर देगा। अब बोलेंगे भाई उससे क्यों फ़र्क पड़ रहा है कि मैं गूगल ड्राइव में क्या डाल रहा हूँ नहीं डाल रहा हूँ। वही बात है, प्राइवेसी नहीं है। कोई भी क्लाउड प्रोवाइडर आपका प्राइवेसी नहीं ध्यान देता है। तो ये समझने वाली बात है कि अगर आपका डेटा इंपॉर्टेंट है, जो कि है, आप डेटा को चाहते हो कि भाई मेरे पास है, रहे, सुरक्षित रहे, तो लोकल ही सबसे बेस्ट होता है। और समझिए आपको दो चीज़ें, रिडंडेंसी और स्पीड चाहिए, ये दो चीज़ अगर मिल जाता है तो बल्ले बल्ले हो जाता है। रिडंडेंसी ताकि ये ना हो, और यहाँ पे ये समझिए कि डेटा करप्शन होगा ही जब तक आप डेटा को फिजिकल मीडिया में नहीं रखते हो। जैसे कि अभी भी हम मतलब बहुत सारा फाइल को, ये जितना भी मेरा इंपॉर्टेंट चीज़ है वो सीधे डीवीडी में बंद कर देते हैं, क्योंकि ये फिजिकली पैसिव मीडियम है, इसमें कोई मैग्नेटिक फील्ड नहीं है, कुछ इसका नहीं होने वाला। मतलब मॉइस्चर इसका कुछ बिगाड़ सकता है, बट इतना भी मॉइस्चर मैं इसे नहीं रखा हूँ। और जो मेरे पुराने वी सी डीज़ हैं वो सब भी अभी बीस साल क्रॉस कर चुका है, तो मुझे पता है कि वो चलने वाला है। और जो चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट उसे मैं एम डिस्क में बर्न कर रहा हूँ, जो कि मॉइस्चर भी उसका कुछ नहीं बिगाड़ सकता।
तो वो समझना बहुत ज़रूरी होता है कि आपको ये सबसे बचना है तो या तो ऐसा कीजिए या तो एक स, स, मतलब NAS में रखिए, और NAS में ये चेक करना बहुत ज़रूरी है कि उसमें रिडंडेंट चेकिंग होता रहता है। अगर नहीं कर रहे, जैसे कि अभी एक बहुत बड़े यूट्यूबर कैमरा वाले टोनी नॉर्थरप के डिपार्टमेंट में उन पर धप्पा पड़ गया, बिट रॉट हो गया। अब रहा बात बिट रॉट होना नहीं चाहिए सर्वर सब में। सर्वर में बनाया जाता है कि चेकसम स्टोर किया जाता है, उसे बीच बीच में चेक करते हैं। जो अगर आप लोग मेरा जेड एफ एस वाला वीडियो देखे होंगे तो उसमें मैंने डिटेल दिया था कि जी एफ एस के पीछे लोग इसीलिए भागते हैं कि उसको बनाया गया कि भैया गलती से भी डेटा करप्ट नहीं होने देगा। अगर डेटा पे आप ध्यान नहीं दिया, आपने बस रख लिया, आपका डेटा ऐसा हो जाएगा कुछ साल के अंदर, और होगा ही, ये समझना बहुत ज़रूरी है। इसीलिए उसे चेक करते रहता है, उसे मेंटेन करते रहता है। तो ये समझिए ज़रूरत बहुत है। अब बात करते हैं Market में क्या बदला, जो ये NVMe के बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे हैं। Market में ये समझिए कि एचडीडी जो है एंड ऑफ रोड पहुंच गया है, यानी कि अगर मैं आपको पुराना हार्ड ड्राइव खोल के दिखाऊं, पुराना हार्ड ड्राइव जो इस तरह का आता है, इसका काम खत्म हो गया है। ये मतलब समझिए एंड ऑफ लाइन पहुंच गया, यानी कि इस पर अब कंपनी बहुत मेहनत करके भी बहुत ज़्यादा कुछ कर नहीं सकती। इसका दो कारण है। सबसे पहला, जैसे ये तो एक पुराना हार्ड ड्राइव है तो ये सिर्फ दो टेराबाइट का है, लेकिन बात है कि अभी आप 22 टेराबाइट तक जा सकते हो या 24, मतलब 30 के अंदर ही रहोगे घुमा फिरा के। बात है टेराबाइट तो बहुत बढ़ गया बल्ले बल्ले, प्रॉब्लम है कि स्पीड नहीं बढ़ा, यानी कि ये जो इंटरफेस स्पीड है सेटा 3 जो डाला गया है वो भी अभी तक सैचुरेट नहीं हुआ है, इसीलिए सेटा 4 बनाया नहीं गया था कि सेटा 3 ही नहीं सैचुरेट हो रहा, 4 का, क्योंकि सेटा 1 था hundred fifty M B P S, SATA 2 था three hundred M B P S, SATA 3 हुआ six hundred M B P S, double करते गए, लेकिन 600 छू ही नहीं पा रहा है। 200 क्रॉस हुआ, और मतलब आपको अभी अगर बहुत बड़ा साइज़ का हार्ड ड्राइव लेते हैं, जैसे ये 2 टेराबाइट है, उतना स्पीड नहीं दे पाएगा आपको। अगर आप ये लेते हो, जैसे मान लीजिए ट्वेंटी टी बी वाला लेते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा स्पीड नहीं देगा, सिर्फ दो सौ तीस एम बी पी एस दे सकता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी होता है कि कैपेसिटी बढ़ गई, स्पीड नहीं बढ़ा, स्पीड एक चोक पॉइंट बन गया। अब वो चोक पॉइंट से प्रॉब्लम ये होता है कि अगर हार्ड ड्राइव का कुछ हुआ, जैसे मान लिया आपने अरे बना लिया था कि भैया ये 8 हार्ड ड्राइव है, इसमें 2 रिडंडेंट है, एक हार्ड ड्राइव गया, आप उसको निकाले दूसरा लगा रहे हैं, उस टाइम वो सारा डेटा पैरिटी कैलकुलेट करेगा, लेकिन ये पैरिटी इतना धीमे होगा, क्यों? सारा हार्ड ड्राइव ही स्लो है, वो इतना धीरे लगेगा कि सारे हार्ड ड्राइव पे लोड पड़ता है। और कई बार लोगों का सर्वर स्वाहा हो जाता है क्योंकि पैरिटी कैलकुलेशन इतना स्ट्रेस डालता है, इतना धीरे होता है कि 2 दिन, 4 दिन, 8 दिन, एक हफ्ते, कुछ कुछ केसेस में एक एक महीना तक लग जाता है पैरिटी कैलकुलेट करना, और वो एक महीना तक आपका सारा हार्ड ड्राइव फुल फोर्स पे चल रहा है, अच्छा चांस है कोई दूसरा कोई ना कोई हार्ड ड्राइव चला जाएगा। तो ये एक सीरियस समस्या बन गया, इसीलिए हार्ड ड्राइव पे अब नहीं देखते होंगे। जैसे हम लोग शुरू शुरू में खूब जंप मार रहे थे, five hundred M B, five hundred G B हो गया, फिर वन टी बी हो गया, टू टी बी हो गया, फोर टी बी हो गया, एट टी बी हो गया। अब वो देख रहे हैं कि भाई 20 से ज़्यादा आगे जा नहीं रहा, और 20 आप लोगों में से बहुत कम ही लोग खरीदे होंगे। तो ऐसा क्यों हो रहा? कारण वही हो रहा है, स्पीड जो है, जिस स्पीड से र-, अ, मतलब कैपेसिटी बढ़ा, रफ्तार नहीं बढ़ी, तो एंड में वो खतरनाक हो गया। तो इसीलिए लोग उसे अब सीरियसली नहीं लेते हैं।
अब यहाँ पे स्पीड का तीन कैटेगरी होता है। जैसे कि अगर आप मैकेनिकल लेते हैं, आम लोगों की आम ज़रूरतों में मैकेनिकल का सीधा मतलब होता है आपको 250 एमबीपीएस ही मिलेगा, ये वाला स्पीड हो गया। अगर आप एसएसडी चले आते हैं, जैसे कि इस तरह का एसएसडी पे चले आते हैं, तो आपको स्पीड मिलेगा ये सिक्स हंड्रेड एमबीपीएस के अंदर वाले कैटेगरी में, यानी कि आपको सिक्स हंड्रेड एमबीपीएस तक फाइव फिफ्टी तो मिल ही जाता है, और कुछ कुछ बहुत हाई एंड है जो दे भी देते हैं उतना स्पीड। लेकिन आप जैसे ही NVMe में चले जाते हैं तब आपको 7.5 गीगाबिट तक जा सकते हैं। ये मेरा Computer का जो अभी लगा हुआ है उसके बारे में बात कर रहे हैं। तो समझना बहुत ज़रूरी है कि रफ्तार के मामले में NVMe का कोई मुकाबला नहीं है। और उसमें जैसे मान लीजिए चार टेराबाइट है, चार टेराबाइट वो कितना स्पीड से इधर से उधर कर सकता है, वो बहुत तेज़ है। यानी कि अगर आपका अरे में एक ड्राइव फेल हुआ, आपने वो ड्राइव निकाला, नया ड्राइव लगाए, वो कुछ घंटों के अंदर ही नया ड्राइव को रिबिल्ड कर देगा। यानी कि आप स्ट्रेस्ड हालत में कम रहेंगे, जिसे कहते हैं वॉनरेबल अरे, वॉनरेबल नहीं रहेगा आपका अरे। तो इसीलिए Market अप शिफ्ट कर रहा है। मतलब ये इसका समझिए अब आखिरी टाइम आ चुका है। मतलब धीरे-धीरे एंटरप्राइज इसे इसे हाथ धोना शुरू करा है, फिर धीरे-धीरे बिजनेस हाथ धोना शुरू करें, फिर धीरे-धीरे हम लोग हाथ धोना शुरू कर देंगे। तो इसकी इसका टिकट कट चुका है, सेटा थ्री का हो गया है, काफ़ी नहीं है। सेटा थ्री बोल रहे हैं आपको सबसे ज़्यादा यही दे सकता है, काफ़ी नहीं है। NVMe सारे technology, क्योंकि एंटरप्राइज छूने लगा, धीरे-धीरे वही हमारे पास आएगा, वो उसकी गाड़ी खुल गई है। और प्राइस के मामले में शुरू शुरू में मतलब दस हज़ार रुपये दे के मैंने <laughs> वन ट्वेंटी जी बी का आ, मतलब एस एस डी लिया था, इस तरह का छोटा सा आ, सेटा सेटा वाला मैंने लिया था। लेकिन सैमसंग का प्रो सीरीज़ था, वो स्पीड इतना देता है, बढ़िया से स्पीड दे देता है। अनफॉर्चुनेटली <laughs> स्पीड तो दे देता है, लेकिन मतलब कैपेसिटी ही नहीं थी। अब जो लिया है NVMe Samsung का मैंने लिया है, वो तो बहुत ज़्यादा तेज़ चला जाता है, सेवन पॉइंट टू गीगाबाइट पे चला जाता है राइट पे, आ, मतलब रीड पे। तो ये हो गया और दाम घटना शुरू हो गया, मतलब कि दस हज़ार रुपये में आपको अच्छा खासा एक टेराबाइट दो टेराबाइट मिल जाएगा। और अगर आपको maximum latest and greatest speed नहीं चाहिए, बहुत ज़्यादा कैपेसिटी बहुत कम दाम में मिल जाएगा। यानी कि बीस हज़ार में आप चाहें तो वन टेराबाइट का हाई Performance NVMe ले सकते हैं, या बीस हज़ार में चार टेराबाइट का नॉर्मल ले सकते हैं। और चार टेराबाइट का जो नॉर्मल NVMe लेंगे वो भी सबसे फास्टेस्ट SSD से, यानी कि जो आपका सेटा थ्री पे चलता है उससे बहुत तेज़ चलेगा। तो इसीलिए Market थोड़ा अब चेंज हो गया है, अब लोग NVMe में कूद रहे हैं। बहुत सारे लैपटॉप में तो जगह भी नहीं रहता सेटा हार्ड ड्राइव्स का, तो गाड़ी खुल गई है। यही चेंज हुआ Market में। तो इस Market का फ़ायदा उठाने के लिए अब NVMe SSDs का इस्तेमाल करके NAS आने लगे हैं Market में। जैसे मैं QNAP बता रहा हूँ, ये वाला हो गया TBS 464, ये मतलब बता रहा था हल्का प्रोडक्ट है लेकिन हल्के ज़रूरत के लिए बनाया गया है। यानी कि उसमें आप चार ठो NVMe SSD डाल दीजिए और खुश रहिए, आपका सारा काम वो कर देगा। बहुत ज़्यादा बिजली भी नहीं खाएगा, बहुत ज़्यादा आपका इलेक्ट्रिकल लोड भी, ये मतलब नॉइज़ भी नहीं क्रिएट करेगा, फ़ैन लो हीट पे ही काम कर जाता है। एट जी बी का रैम दिया हुआ है, टू मतलब अराउंड टू का two point five X G B P S वाला नेट दिया हुआ, क्योंकि ये एक्चुअली इतना स्पीड चल सकता है, क्योंकि आप जब भी अरे के बारे में बात करते हैं, अरे का ऐसा नहीं होता उसका रीड इतना है तो इतना दे देगा। अरे में पैरिटी कैलकुलेशंस किए जाते हैं ताकि डेटा एक उड़ने पे नहीं उड़ जाए। तो पैरिटी कैलकुलेशन का कारण ये होता है कि मतलब कि जो भी डेटा आप राइट कर रहे हैं खासतौर में, वो बहुत स्लो राइट होगा। क्यों? सीपीयू बोलेगा भैया आपने डेटा दे दिया, हम उसे कुट कुट करेंगे फिर लिखेंगे तो टाइम लगता है। तो इसमें दिया जा रहा है दो लिंक स्पीड दे रहे हैं जो कि आपका हंड्रेड एम बी पी एस यानी कि गीगाबिट वाला जो इंटरनेट आता है उससे ज़्यादा तेज चल सके, दो तो दिया गया है। फ्लैश स्टोर मतलब आसूस का एक डिवीजन है फ्लैश स्टोरेज, फ्लैश स्टोर करके जो है उन्होंने नया प्रोडक्ट्स उतार लिया है, जिसमें एक सिक्स सीरीज़ है यानी कि ये वाला सीरीज़ जैसा ही समझ लीजिए है, और एक ट्वेल्व सीरीज़ इसमें बारह N V M E S S D लगा सकते हैं, यानी कि ऑलमोस्ट मीडियम बिजनेस को ये संभाल सकता है। यानी कि अगर आप मीडियम बिजनेस के नज़रिए से देख रहे हैं तो आप इसका दो ठो लेके दो अलग अलग जगह पे रख सकते हैं और आराम से आपका बैकअप हो जाएगा। और अच्छा खासा स्पीड भी देता है, यानी कि अगर आप बहुत हैवी लोड नहीं दे रहे हैं तो ये काफ़ी क्रंचिंग कर सकता है। और छोटे मतलब अगर छोटा ऑफिस के बारे में बात करें तो चार पांच वीडियो एडिटर कंटिन्यूसली उसको यूज़ भी कर सकते हैं, एक साथ सारा फाइल उसी में रहेगा, तो ये पॉसिबल है। तो वही समझिए कि सब आपको हंड्रेड एम बी पी एस से ऊपर चल सकता है, मतलब रीड राइट के साथ, और बहुत कम पावर ड्रॉ होता है। ऐसा नहीं होता कि भैया आपने सर्वर बना लिया, चलो भैया उसका बिजली बिल आपका बैंड बचाएगा, क्योंकि मान लीजिए आप अमीर भी हो कि आपका बिजली बिल से दिक्कत नहीं होता, लेकिन दिमाग खराब होकर एसी का, मान लीजिए आपने घर में एक बड़ा सा बॉक्स बना दिया, अब वो एक किलोवाट बिजली खा रहा है, तो वो एक किलोवाट का हीटर है, वो हीटर अब आपका एसी को ठंडा करना पड़ेगा, तो इसीलिए कम बिजली खाना बहुत अच्छी बात है। तो Devices आने लगे हैं Market में, ये पब्लिक के लिए बात करो, सर्वर में तो कब का आ चुका था, लेकिन ये पब्लिक के लिए रेंज में आने लग रहा है, मतलब एक लाख के नीचे आपको ड्राइव्स मिलने लग गए हैं। तो अब बात करते हैं Performance कैसा है ये, जैसे मैंने ये सब आप दिखा रहे हैं Performance कैसा है। तो यहाँ पे समझिए कि ये बात आपको थोड़ा समझ आए, just because you can connect it, कि आपने NVMe लिया कनेक्ट कर दिया, जैसे ये NVMe लिया कनेक्ट कर दिया, इसका ये मतलब नहीं होता इसका फुल स्पीड मिलेगा। आप बोलेंगे ऐसा क्यों है? आ, क्योंकि ये समझ लीजिए कि फुल थ्रूपुट निकालने के लिए हर NVMe ऐसा बनाया गया है, इसे चार लेन चाहिए होता है PCI का। अगर जैसे ये देखेंगे तो सिर्फ सोलह ही है, तो चार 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 चार, भाई वो चार तो खाली हो गए, उसके पास तो लेन ही नहीं बचा। ये समझना बहुत ज़रूरी होता है। आप कनेक्ट ज़रूर कर सकते हैं, आप सब पे डेटा डाल सकते हैं, एक्सेस कर सकते हैं, लेकिन जितनी बार आप ये डिवाइड करते जाएंगे, लेन्स को डिवाइड करते जाएंगे, थ्रूपुट आपका घटते चला जाएगा। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। जस्ट अगर आपको बोलता है मैं इसमें बारह NVMe SSD डाल दे रहा हूँ, इसका ये मतलब नहीं होता कि बारह NVMe जैसा आपको Performance मिलेगा। क्यों? क्योंकि वो थ्रूपुट जो है वो लिमिटिंग पॉइंट बन जाता है। और पैरिटी डेटा कैलकुलेशंस जो किए जाते हैं, ताकि आपका मतलब ये नहीं हो कि अरे ये उड़ गया तो पूरा बाकी सारा का डेटा गया, नहीं, वो करने के लिए पैरिटी कैलकुलेशंस के लिए बहुत ज़्यादा कंप्यूट हॉर्स पावर लगता है, कच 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 करने में टाइम लगता है।
तो उसी कारण से वो भी बहुत लोड डाल देता है सीपीयू पे, और अगर वो ठीक से नहीं काम कर पाया तो आराम से हो सकता है कि आपका ये सब बोल रहा है भैया और स्पीड पे डेटा तो हम पचा लेंगे, आपका लिंक भी हो सकता है कि अरे हम पचा लेंगे स्पीड, कोई टेंशन नहीं, लेकिन आपका सीपीयू बोल रहा है सर हमसे नहीं होगा, रुको थोड़ा सांस लेने दो, धीरे धीरे हम हंड्रेड एम बी पे करते हैं, जबकि आपका लिंक आराम से वन जी बी पी एस संभाल सकता है, वो हंड्रेड एम बी पी एस पे ही पैरिटी कैलकुलेट करके राइट कर पाएगा, तो वो चोक पॉइंट बन जाता है। तो ये आपको समझना बहुत ज़रूरी है। और जितने भी ये सब मैंने आपको दिखा रहा हूँ, ये सब लो कॉस्ट सीपीयू इस्तेमाल कर रहे हैं, इनका सीपीयू लेटेस्ट एंड ग्रेटेस्ट नहीं है, मतलब सबसे हाईएस्ट पीसीआई लेन का काउंट नहीं है, ना ही क्रंचिंग पावर, टेराफ्लॉप्स भी बहुत ज़्यादा नहीं है। तो थोड़ा सा आपको सावधानी बरतनी पड़ेगी। मतलब एक्सपेक्टेशन ये मत लीजिए कि इंटरप्राइज का सर्वर मिल रहा है आपको, मिल रहा है आपको कंज्यूमर एंड ही, कनेक्ट सब होगा, सब फंक्शंस मिल जाएंगे, फीचर्स मिल जाएंगे, लेकिन Performance जो है, थियोरेटिकल Performance जो आप सोचोगे अरे भैया मैंने इतने जोड़ दिए, वो नहीं मिलने वाला है। ये आपको समझना पड़ेगा, क्योंकि आप लेन को समझना होगा, लेन मैथमेटिक्स समझना होगा। हर सीपीयू में लिमिटेड लेन्स होते हैं, और अगर आप desktop CPU versus server CPU का अंतर देखोगे, सबसे बड़ा अंतर आपको जो दिखेगा, जबकि सेम कोर काउंट हो सकता है कि भैया इसमें 24 कोर है, इसमें भी 24 कोर है, तो अंतर क्या है सबसे बड़ा, चाहे वो इंटेल हो चाहे एएमडी हो, दिखेगा भैया पीसीआई लेन सर्वर वाले एंड में बहुत ज़्यादा दिया जाता है। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है। और रहा बात कि आप सोचोगे मैं नेटवर्किंग अच्छा करूं, जैसे कि आपको कुछ कुछ ब्रांड में आपको टेन जी बी पी एस वाला नेटवर्क दे देते हैं, ठीक है, आपने टेन जी बी पी एस का एक केबल लगाया लगाया अपने स्विच में, स्विच से बाकी सबको दे दिया, ठीक है, वो भी पी सी आई लेन खाता है, मतलब वो उतना थ्रूपुट दे पाना वन जी बी पी एस के आसपास का, वो भी पी सी आई लेन खाता है। तो आपका सी पी यू बोलेगा भाई अगर मान लीजिए बस एक टोटल लेन था, उसमें से मैंने चार लेन दे दिया सिर्फ नेटवर्क के लिए, बचा चार लेन में तो एक ही NVMe लगे ना, तो उसे स्प्लिट करना पड़ेगा। तो वो स्प्लिट जितनी बार करते जाएंगे स्पीड कम होते जाएगा, थ्रूपुट जो है थियोरेटिकल मैक्सिमम वर्सेस जो रियल रियलिस्टिक आउटपुट है उसमें बहुत बड़ा अंतर आ जाएगा। तो ये Performance के बारे में आपको समझना पड़ेगा। आप आ, मतलब जो चीज़ कई करोड़ के आते थे वो अब आप अगर एक लाख के अंदर खरीद पा रहे हो तो एक लाख के अंदर का ही प्रोडक्ट है, बस आपको कनेक्टिविटी का बेनिफिट मिल रहा है, आपको हार्ड ये मतलब NVMe का फ़ायदा मिल रहा है, आपको स्पीड्स के फ़ायदे मिल रहे हैं। मतलब मैकेनिकल हार्ड ड्राइव में इस लेवल का Performance नहीं ले सकते, इतना कम एनर्जी कंजम्पशन नहीं कर सकते, वो सब आपको मिल रहा है, लेकिन पूरा उड़ क्यों नहीं रहे वो वो थोड़ा आपको नीचे आना पड़ेगा। सीपीयू में उतना जान नहीं होता है सस्ते वाले सब में। तो बात है हम लोग भविष्य में क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे समझिए कि ये जो अभी पूरा मैंने तीन ठो एग्जांपल दिया और ऐसे बहुत सारे और भी हैं, और मैंने नीचे सी ई एस में दिया था QNAP एक थोड़ा सा ज़्यादा बीफियर वर्जन है जिसमें मतलब I think C P U उनका थोड़ा ज़्यादा बेटर हो तो एक्चुअली फुल यूज़ कर पाएगा, तो लेकिन उसमें हीट सिंक दिया हुआ ताकि सारा NVMe को फुल थ्रॉटल पे चलाया जा सके। तो वो सब तो ठीक है, वो हो गया प्रो एंड। अब बात है इंटरप्राइज है, प्रो एंड है, हम लोग क्या करें सर? तो हमारे लिए ये बैलेंस ऑप्शन मारा जा रहा है Market में, ये बहुत अच्छी बात है। क्यों? क्योंकि ये ऐसा नहीं है बॉल्स टू द वॉल्स कि मतलब बेस्ट ऑफ द बेस्ट दे दिया। अरे सर एक्चुअली उतना ज़रूरत है, क्योंकि चाहिए सबको, सब लोग मुंह खोल जरूर देंगे कि हमको आप दो टेन जी पी एस दो। सर आपका मदरबोर्ड में है टेन जी पी एस, और मान लीजिए टेन जी पी एस आप दे भी दिए, क्या आपका एस एस डी एब्जॉर्ब कर पाएगा उस स्पीड को? ये बहुत कम चीज़ में होता है कि उतना स्पीड में आप का, और क्या उसका एक्चुअली ज़रूरत है? क्योंकि अगर आपको मैं अराउंड two hundred M B P S रिलायबल अप एंड डाउन दे दूँ, रिलायबल तरीके से, लो लेटेंसी से, लो जीटर से और लो एरर रेट से आप वीडियो एडिटिंग रिमोट पे कर सकते हो। तो आप कर क्या रहे हो जो आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत चाहिए। जनरली लोग बहुत ज़्यादा इसलिए मांगते हैं कि एक NAS से स्विच में जाएगा, स्विच बाकी दस लोग में बांट देता है, लेकिन आपके पास मान लीजिए पाँच ही लोग हैं तो मांगने का आप मांग सकते हो, लेकिन सर ज़रूरत है क्या? तो ये बहुत अच्छी बात है कि कंपनीज ये ध्यान दे रही है कि एक नीश बन रहा है Market में कि भैया आप उतना पैसा नहीं दे सकते एंटरप्राइज वाला और एकदम हार्ड ड्राइव वाला ये वाला सारा सिस्टम से आपका काम नहीं चलेगा, तो बीच में कुछ चाहिए, तो ये सब आ गया है Market में। तो रहा बात कि क्या अभी आप खुद से ये बना सकते हैं कि NVMe का मैं खुद से बना लूँ ऐसा कुछ, तो बात ये समझिए कि नहीं, आसानी से नहीं बना सकते। फिजिकली बना सकते हैं, फिजिक्स मना नहीं कर रहा है और आपका पॉकेट भारी है तो बना भी सकते हैं, लेकिन मेन दिक्कत है कि आ, मतलब अगर NAS के बारे में बात करें, सबसे मुश्किल बात है ऑपरेटिंग सिस्टम। बहुत सारे NAS के ऑपरेटिंग सिस्टम अवेलेबल हैं जो फ्री हैं, कुछ कुछ तो ओपन सोर्स भी हैं। दिक्कत यह है कि वो सबको कॉन्फ़िगर करना आम बालक के बात नहीं होती है। उसके लिए आपको हष्ट पुष्ट तंदुरुस्त बुद्धि होनी चाहिए जो उस चीज़ को समझ सके। क्योंकि बोले अच्छे अच्छे लोग गलती कर देते हैं कि अगर उनकी स्क्रबिंग, मान लिया स्क्रबिंग उसने बहुत टाइम ले लिया कि भैया छः छः महीने में स्क्रबिंग करेंगे, और लेकिन जो प्रोफेशनल है वो स्क्रबिंग किया रहेगा कि भैया हम स्क्रबिंग हर एक महीने करेंगे, और अगर स्क्रबिंग के टाइम पावर कट हो गया, पावर स्टार्ट होगा, हम स्क्रबिंग करेंगे, उसके बाद ही NAS एक्टिवेट करेंगे। तो बहुत सारा छोटा चीज़ होता है जो आप और हम नहीं समझेंगे, लेकिन जो लोग NAS बना रहे हैं वही समझते हैं। तो वो एक हेडेक बन जाता है कंज्यूमर के लिए। अभी ऐसा कोई ईजी टू यूज़ NAS नहीं है, आम लोग कर सकते हैं, लेकिन एकदम एक होता है ना कि भैया आंख बंद करो लगा लो, वैसा नहीं है। दूसरा आ, वो तो चलो आप थोड़ा मेहनत कर लो, अगर आप एक्चुअली क्लेवर हो और आप बहुत सारा गाइड्स फॉलो कर सकते हो तो आप ज़रूर ऐसा बना सकते हो कि हाँ भष्ट पुष्ट तंदुरुस्त भरपुष्ट आपको मिल जाएगा। लेकिन फिर पीसीआई स्प्लिटर का हेडेक आ जाएगा, यानी कि ये चार ठो खरीदना बड़ी बात नहीं है, आपको ऐसा प्रोसेसर लेना जिसमें उतने लेन्स हो कि चारों को चला सके, वो मुश्किल बात है, और बहुत मुश्किल बात है, बहुत ज़्यादा मुश्किल बात है। तो वहीं एक समस्या बन जाता है कि आप सोच रहे हो चार ठो और बारह अगर ट्राई किए, बारह एक भी सीपीयू में ढंग से नहीं हो सकता, मतलब कंज्यूमर सीपीयू में आपको सीधे सर्वर में जाना पड़ेगा, कंज्यूमर सीपीयू में नहीं होगा। क्योंकि आप देखिए कि आ, मैं अभी जैसे मेरा A M D seven thousand लिया, उसमें दो ही जगह पे P C I five point O है। फाइव पॉइंट ओ का मेरा आपका एक NVMe स्लॉट है और फाइव पॉइंट ओ का मेरा एक सिक्सटीन एक्स स्लॉट है जो कि जी पी यू के लिए है। बाकी बाकी सब पी सी आई फोर है, और पी सी आई फोर भी ऐसा नहीं कि बहुत सारा है। और ये पहली बार मेरा मदरबोर्ड में ऐसा हो रहा है कि अगर मैं सेटा पोर्ट यूज़ कर रहा हूँ, जैसे मेरे पास अभी भी बोला मैकेनिकल ड्राइव अभी भी है, थोड़ा सा जान बचा हुआ है, तो मैकेनिकल ड्राइव यूज़ कर रहा हूँ तो सेटा यूज़ कर रहा हूँ, तो सेटा में लिखा हुआ है सर आप या तो सेटा यूज़ कीजिए या NVMe पोर्ट यूज़ कीजिए। तो ये समझना बहुत ज़रूरी है कि वो वीकनेस जो है कि कंपनीज आराम से खरीद सकती है, मतलब आपका पीसीआई स्प्लिटर आम पब्लिक नहीं कर सकता। तो वही दिक्कत है कि इसीलिए अभी होम मेड सॉल्यूशंस में NVMe जैसा लाना मुश्किल है। बाकी सारा चीज़ है, बाकी सारा चीज़ बल्ले बल्ले, लेकिन वो N PCI to splitter वो मुश्किल बात है। तो अभी के टाइम में ना तो वो चीप होने वाला ना इफिशिएंट होने वाला। तो अभी के टाइम में ये एक यूनिक मौका है जिसमें आपको सिर्फ खरीदना है और स्मॉल बिजनेस, मीडियम यूज़र्स और हैवी यूज़र्स ये लोग आराम से खुश रह सकते हैं। डेटा आराम से रखा जा सकता है, बैकअप किया जा सकता है। ऐसा नहीं होगा कि आपका बिजली बिल इतना आने लगा कि हार्ट अटैक आ जाए।
तो अच्छा रास्ता पे गाड़ी चल रही है। मुझे अच्छा लगा कि मतलब आम पब्लिक की आम ज़रूरतों पर फोकस किया जा रहा है कि मुंह खोल के नहीं बोल रहे कि भैया देखो 25 लाख में तो आपका सर्वर आएगा, उसके बाद हार्ड ड्राइव के लिए अलग से पैसा दो। इसलिए अच्छा चलो भाई अस्सी हज़ार में आपका सर्वर आ रहा है, उसके बाद आप जितना NVMe खरीदना है, एक टेराबाइट का आठ ठो खरीदिए या चार टेराबाइट का खरीदिए, जितना आपका बजट है खरीदिए। और अभी मान लीजिए वन टेराबाइट खरीद के आप गाड़ी खोल दीजिए, बाद में आप चार टेराबाइट में अपग्रेड कर लीजिए क्योंकि इसका दाम बहुत ही स्पीड से घटते जा रहा है। तो अच्छा लगा, ये गाड़ी अच्छे डायरेक्शन पे जाए। और जैसे जैसे कंज्यूमर एंड वाले में पीसीआई स्प्लिटर्स आने लगेंगे, हम लोग को डीआईवाई सोल्यूशन भी पॉसिबल हो जाएगा। तो ये था मेरा presentation NVMe SSD based network attach storage के बारे में। उम्मीद करता हूँ आपको अच्छा लगा हो, कुछ सीखने मिला, कुछ समझ में आया। अगर ऐसा है लाइक कर दे, दोस्तों का शेयर कर दे, उससे मेरा काफ़ी भला होगा। नहीं अच्छा लगा, नहीं पसंद आए, कोई बात नहीं, आप डिसलाइक दबा सकते हैं। मैं कहूँगा डिसलाइक दो बार दबाएं, उससे मुझे पता चलो कितना ना पसंद हुआ है। मैं आपसे कहूँगा कि कमेंट लिखें, मैं हर कमेंट को पढ़ने की कोशिश करता हूँ। आपसे कहूँगा सब्सक्राइब कीजिए, बेल दबाइए अगर आप फ्री हैं तो। आपने मेरा वीडियो देखा, जानकर मुझे बहुत खुशी हुई। धन्यवाद।